Indian constitution and public administration, भारतीय संविधान एवं लोक प्रशासन। भारत में संविधान का विकास कैसे हुआ? इसकी शुरुआत ईस्ट इंडिया कंपनी के तहत हुई थी। भारत में सबसे पहले 1773 में Regulating Act बनाया गया, जिसे नियामक अधिनियम भी कहा जाता है। इस अधिनियम के द्वारा बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल पद नाम दिया गया और उसकी सहायता के लिए 4 सदस्य की कार्यकारी परिषद का गठन किया गया। इन सभी का कार्यकाल 4 साल रखा गया। इसी एक्ट के अनुसार वॉरेन हेस्टिंग को भारत का पहला गवर्नर जनरल बनाया गया और फ्रांसिस क्लेवरिंग, मानसन और बारवेल काउंसिल के सदस्य बनाए गए। सह परिषद गवर्नर जनरल को बंगाल में फोर्ट विलियम की प्रेसिडेंसी के सैनिक और असैनिक शासन का अधिकार दिया गया और कुछ विशेष मामलों में मद्रास और बम्बई की प्रेसिडेंसियों का अधीक्षण भी करना था। 1773 के Regulating Act के अकॉर्डिंग भारत में पहली उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई। कलकत्ता में पहली सुप्रीम कोर्ट 1774 में बनाई गई, जिसके पहले मुख्य न्यायाधीश थे सर एलिजा इम्पे और 3 अन्य न्यायाधीश बनाए गए। ईस्ट इंडिया कंपनी के कर्मचारियों पर निजी व्यापार, पर्सनल व्यापार करने और भारतीयों से कोई भी उपहार लेने पर मनाही थी। इसी एक्ट के अकॉर्डिंग ब्रिटिश सरकार ने कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स कंपनी की गवर्निंग बॉडी के माध्यम से कंपनी पर कंट्रोल करना स्टार्ट कर दिया था।